यह दिखे जी आज मैं मखन का गीव बना जी हूँ और यह घर का मखन है थोड़ा थोड़ा हो जाता है अपने लाइक हमारे यह मैंने पतीले में मखन डाल जिया है और आगे जलाई भी चुले में और आज कल भूँ जादा थंड भी हुई है हम सभी लोग वैठे हुए आग के पास है अब हमारे को ज्यादा आज रखने पड़ती है फिर जब यह बिल्कुल ऐसे हो जाता है तब कम रखने पड़ती है नहीं तो उबलता है उपर को गड़ती है नहीं देखिए जी मखन हमारा पूरी तरह से घर चुका है अब अब इसमें कच्ची के साथ इस तरह से छेड़ा देना पड़ता है नहीं तो यह उबल जाता है इसलिए हमार को खुले बरतन रखना पड़ता है आप देखिए उबलने लग चुका है अब हमार को आंच थोड़ी कम करने पड़ेगी नहीं तो नीचे गिर जाएगा अधिना बने लेकितना उपर जाएग है उबलते उबलते इसलिए है भी जाए है कि रिखिजी अब त्यारी ओने वाड़ाईगी पांदस मिन्ट में कि देखिजी अब घी हमारा त्यार हो चुका है जब इसमें इस तरह से उबा लिया जाती है तब यह त्यार हो जाता है इसमें थोड़े से मेठीके दाने डाल देने चे उससे खुश्बू अच्छी आती है इसमें इस तरह से ब्राउन जैसा इसमें निकल जाता है नेचे और जब यह ठंडा हो जाएगा तब हम इसको डब्वे में भर देंगे पहले कितना भरी था यह पति लाव कितना सा निकलाई से कम अच्छी बाट आएगा लाएगा तब्सक्राण भर देने लिए कितना से तरह से आएगा थेखा करते हैं करते दो हम सब्सक्तर आयाख अद्स्का मत्यों सब्सक्राण प्रमा 176,000 वे खाली डाल से आएगा अधें करते दो हम आईबिड़ा थेजित शादी करते कि देखिए आदा किलो का डबा दर गया है अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर और कैनल को सिस्क्राइब करना और इसमें थोड़ा सा बच गया है यह में केचली में डाल तूंगी और यह नीचे वच्छा था इसको हम मेडू बलते हैं और यह गाय को दूरी में खाने के लिए